Okay friends, examrace2 में आपका स्वागत है। आज हम लाए हैं RRB NTPC के लिए general science. General science में फिजिक्स, भौतिक विज्ञान। भौतिक विज्ञान के कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो RRB NTPC के लिए बहुत महत्वपूर्ण हैं, जो आपके नंबर को बूस्ट करेंगे। यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट करिए। बेल आइकन पर हिट करना ना भूलिएगा ताकि हमारे नए नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। ओके फ्रेंड्स, चलते हैं पहला क्वेश्चन। काले वस्त्रों के मुकाबले श्वेत वस्त्र शीतल क्यों होते हैं? काले वस्त्रों के मुकाबले श्वेत वस्त्र शीतल क्यों होते हैं? ए, अपने पास पहुंचने वाले सभी प्रकाश को अवशोषित कर लेते हैं। बी, उनके पास जो भी प्रकाश पहुंचता है उसे वे परावर्तित कर देते हैं। सी, प्रकाश भेदन नहीं होने देते हैं। डी, सूर्य के प्रकाश को पूर्णतया शीतल कर देते हैं। जी दोस्तों, आपको बताना है काले वस्त्रों के मुकाबले श्वेत वस्त्र क्यों, क्यों शीतल होते हैं। जी दोस्तों, आपको बताना है काले वस्त्रों के मुकाबले श्वेत वस्त्र शीतल क्यों होते हैं। जल्दी करिए, आपके नंबर को बूस्ट करने के लिए आपको आंसर देना पड़ेगा, जो आपको RRB NTPC में सिलेक्शन कराने में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा। तो इसका आंसर होगा बी, उनके पास जो भी प्रकाश पहुंचता है उसे वे परावर्तित कर देते हैं। जी दोस्तों, काले वस्त्रों के मुकाबले श्वेत वस्त्र इसीलिए शीतल होते हैं क्योंकि शीतल वस्त्र अपने पास आने वाले सभी प्रकाश को पहुंचने में उसे पहुंचते ही परावर्तित कर देते हैं। जी दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन, पृथ्वी निम्नलिखित में से क्या है? पृथ्वी निम्नलिखित में से क्या है? ए, उष्मा की अच्छी परावर्तक, बी, उष्मा की गैर अवशोषक, सी, उष्मा की अच्छी अवशोषक और अच्छी विकिरक, डी, उष्मा की खराब अवशोषक और खराब विकिरक। जी दोस्तों, आपको बताना है पृथ्वी क्या है, उष्मा की अच्छी अवशोषक या अच्छी विकिरक है, या उष्मा की खराब अवशोषक या खराब विकिरक है, उष्मा की अच्छी परावर्तक या उष्मा की गैर तक। जी दोस्तों, आपको बताना है, जल्दी करिए, आप बताएंगे नंबर आपका बूस्ट होगा। जी दोस्तों, जल्दी करिए। इसका आंसर होगा डी, पृथ्वी उष्मा की खराब अवशोषक और खराब विकिरक है। जी दोस्तों, पृथ्वी जो है, पृथ्वी जो है उष्मा की खराब अवशोषक और खराब विकिरक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कृष्णिका विकिरण उच्चतम अवस्था तक पहुंचने पर तरंग दैर्ध्य कैसा होता है? कृष्णिका विकिरण उच्चतम अवस्था तक पहुंचने पर तरंग दैर्ध्य कैसा होता है? जी दोस्तों, आपको बताना है कि कृष्णिका विकिरण उच्चतम अवस्था तक पहुंचने पर उसका तरंग दैर्ध्य कैसा होता है। ए, तापमान बढ़ने पर बढ़ जाता है, बी, तापमान बढ़ने पर घट जाता है, सी, सभी तापमानों पर एक समान रहता है, डी, तापमान परिवर्तित होने पर किसी निश्चित नहीं चलता। जी दोस्तों, आपको बताना है कि कृष्णिका विकिरण उच्चतम अवस्था पर पहुंचने पर उसका तरंग दैर्ध्य क्या होता है। जी दोस्तों, जल्दी करिए, आपको नंबर लेना है तो आपको आंसर देना पड़ेगा।
इसका आंसर होगा बी, तापमान बढ़ने पर घट जाता है। जी दोस्तों, क्योंकि विकिरण उच्चतम अवस्था पर पहुंचने पर तापमान इसका बढ़ने पर इसका तरंग दैर्ध्य घट जाता है। जी दोस्तों, यदि तापमान बढ़ेगा तो तरंग दैर्ध्य घटेगा और तापमान घटेगा तो तरंग दैर्ध्य बढ़ेगा, तो तापमान बढ़ने पर यह घट जाता है। इसका आंसर होगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन, दो निकायों के बीच ऊष्मा के प्रवाह की दिशा निर्भर करती है। दो निकायों के बीच ऊष्मा के प्रवाह की दिशा निर्भर करती है। ए उनकी विशिष्ट ऊष्मा पर, बी उनकी गुप्त ऊष्मा पर, सी उनके अपने अपने तापमान पर, डी ऊष्मा की उनकी अपनी अपनी मात्रा पर। जी दोस्तों जी दोस्तों, दो निकायों के बीच ऊष्मा के प्रवाह की दिशा निर्भर करती है, किस पर निर्भर करती है आपको बताना है। उनकी विशिष्ट ऊष्मा पर, उनकी गुप्त ऊष्मा पर, उनके अपने अपने तापमान पर, ऊष्मा की उनकी अपनी अपनी मात्रा पर। जी दोस्तों, आपको बताना है किस पर दो निकायों के ऊष्मा प्रवाह की दिशा निर्भर करती है। इसका आंसर होगा सी, उनके अपने अपने तापमान पर। जी दोस्तों, दोनों निकायों के बीच ऊष्मा के प्रवाह की जो दिशा होती है उनके तापमान पर निर्भर करती है। जिसका तापमान अधिक होगा उससे ऊष्मा कम तापमान के और तापमान वाले निकाय की ओर जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक श्वेत तथा चिकनी सतह कैसी होती है? एक श्वेत तथा चिकनी सतह कैसी होती है? ए ताप की अच्छी अवशोषक तथा अच्छी परावर्तक, बी ताप की खराब अवशोषक तथा अच्छी परावर्तक, सी ताप की अच्छी अवशोषक तथा खराब परावर्तक, डी ताप की खराब अवशोषक तथा खराब परावर्तक। जी दोस्तों, आपको बताना है एक श्वेत तथा चिकनी सतह कैसी होती है। ताप की अच्छी अवशोषक तथा अच्छी परावर्तक, ताप की खराब अवशोषक तथा अच्छी परावर्तक, ताप की अच्छी अवशोषक तथा खराब परावर्तक, ताप के खराब अवशोषक तथा खराब परावर्तक। जी दोस्तों, आपको बताना है, जल्दी करिए। यदि आपको नंबर लेना है तो आंसर बताना पड़ेगा और अपने नंबर को बूस्ट करके RRB NTPC में सिलेक्शन पक्का करना है। जी दोस्तों, जल्दी करिए। इसका आंसर होगा बी, ताप की खराब अवशोषक तथा अच्छी परावर्तक। जी दोस्तों, एक श्वेत तथा चिकनी सतह जो होती है वह ताप के खराब अवशोषक होती है और अच्छी परावर्तक होती है। अर्थात श्वेत जो होते हैं ताप को अवशोषित नहीं करते हैं और परावर्तन अच्छी तरह से कर सकते हैं। जी दोस्तों, अभी तक आपने आगे यदि हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट करिए। बेल आइकन पर हिट करना ना भूलिएगा ताकि हमारे नए नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया है तो आप इसको अपने दोस्तों में भी शेयर करिए ताकि वो भी इसका लाभ उठा सकें। Next question.
किसी धातु को पाचन सामग्री के रूप में प्रयोग करने के लिए निम्न में से कौन सी कसौटी अपनाई जाती है? किसी धातु को पाचन सामग्री के रूप में प्रयोग करने के लिए निम्न में से कौन सी कसौटी अपनाई जाती है? ए न्यून ऊष्मा चालकता, बी न्यून वैद्युत चालकता, सी अधिक विशिष्ट ऊष्मा, डी अधिक ऊष्मा चालकता। जी दोस्तों, आपको बताना है किसी धातु को को बताना है किसी धातु को पाचन सामग्री के रूप में प्रयोग करने के लिए निम्न में से कौन सी कसौटी अपनाई जाती है। जी दोस्तों, दिए गए चारों ऑप्शन में से आपको चुनना है। जल्दी करिए, नंबर को बूस्ट करना है तो आंसर देना पड़ेगा। आंसर दे के आप सिलेक्शन पक्का करिए। आंसर करिए, जल्दी करिए। इसका आंसर होगा सी अधिक विशिष्ट ऊष्मा। जी दोस्तों, किसी धातु के पाचन सामग्री के रूप में प्रयोग करने के लिए अधिक विशिष्ट ऊष्मा की कसौटी के लिए अपनाई जाती है। ठीक है, अधिक विशिष्ट ऊष्मा वाली कसौटी अपनाई जाती है। इसका आंसर सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भीषण सर्दी में ठंडे देशों में पानी की पाइपें फट जाती हैं। भीषण सर्दी में ठंडे देशों में पानी की पाइपें फट जाती हैं। ए क्योंकि जमने पर पानी फैलता है, बी पानी की पाइपों के संकुचन के कारण, सी उच्च वायुमंडलीय दाब के कारण, डी उपर्युक्त सभी के उपर्युक्त सभी के संयुक्त प्रभाव से। जी दोस्तों, आपको बताना है कि सर्दी के समय में ठंडे देशों में सर्दी के समय में पानी की पाइपें क्यों फट जाती हैं। जल्दी करिए, आपका आंसर आपका नंबर। इसमें ऑप्शन ए है क्योंकि जमने पर पानी फैलता है, बी पानी के पाइपों के संकुचन के कारण, सी उच्च वायुमंडलीय दाब के कारण, डी उपयुक्त सभी के संयुक्त प्रभाव से। जल्दी करिए, आपका आंसर आपका नंबर जो आपको आरआरबी में सिलेक्शन पक्का करेगा। इसका आंसर होगा ए क्योंकि जमने पर पानी फैलता है। जी दोस्तों, इसका आंसर ए होगा क्योंकि जमने पर पानी फैलता है। जी दोस्तों, भीषण सर्दी में ठंडे देशों में पानी की पाइपें फटने का कारण यही है क्योंकि जब पानी जम जाता है तो यह फैल जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ताजे पानी का हिमांक बिंदु क्या है? ताजे पानी का हिमांक बिंदु क्या है? A three degree centigrade, B five degree centigrade, C zero degree centigrade, D four degree centigrade. जी दोस्तों, ताजे पानी का हिमांक बिंदु क्या है आपको बताना है। जल्दी करिए। इसका आंसर होगा सी जीरो डिग्री सेंटीग्रेड। जी दोस्तों, ताजे पानी का जो हिमांक होता है जीरो डिग्री सेंटीग्रेड होता है। Next question.
वह तापमान जिसका पाठ्यांक फ़ारेनहाइट और सेल्सियस दोनों पैमाने पर वही होता है। A 40 degree centigrade, B minus forty degree centigrade, C minus thirty four degree centigrade, D minus one forty degree centigrade. जी दोस्तों, वह तापमान आपको बताना है जिसका फ़ारेनहाइट और सेल्सियस पैमाने पर दोनों सेम होता है। जल्दी करिए, आपका नंबर आपका सिलेक्शन पक्का करेगा और नंबर तभी आपको मिलेगा जब आप आंसर करेंगे। इसका आंसर होगा B minus forty degree centigrade. जी दोस्तों, minus forty degree centigrade Fahrenheit और सेल्सियस दोनों पैमाने पर सेम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रेफ्रिजरेटर खाद्य पदार्थों को खराब होने से बचाते हैं क्योंकि ए इसके न्यून तापमान पर जीवाणु और फफूंदी निष्क्रिय होते हैं, बी इसके न्यून तापमान पर रोगाणु मर जाते हैं, सी इसके न्यून तापमान पर रोगाणु जम जाते हैं, डी यह खाद्य पदार्थों को रोगाणु रहित कर देते हैं। जी दोस्तों, आपको बताना है कि रेफ्रिजरेटर खाद्य पदार्थों को खराब होने से कैसे बचाता है। जल्दी करिए, आपका नंबर आपका सिलेक्शन पक्का करेगा। इसका आंसर होगा ए इसके न्यून तापमान पर जीवाणु और फफूंदी निष्क्रिय होते हैं। जी दोस्तों, रेफ्रिजरेटर खाद्य पदार्थों को इस तरह से बचाता है कि इसके न्यून तापमान पर जीवाणु और फफूंदी निष्क्रिय होते हैं। जी दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करना ना भूलिएगा। यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट करिए। बेल आइकन पर हिट करना ना भूलिएगा ताकि हमारे नए नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। यदि आपने इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है तो अपने दोस्तों को शेयर करना ना भूलिएगा ताकि आपके दोस्त भी इसका लाभ उठा सकें। जी दोस्तों, आपको पूरा पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।